Hello and welcome to EverDemy. दोस्तों, ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ऑलमोस्ट पूरे देश में अब ओपन हो चुके हैं, बट अब जिस मॉडल की सबसे ज़्यादा हमको ज़रूरत है वो है एक हाइब्रिड मॉडल की, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो आज भी आपसे ऑनलाइन पढ़ना पसंद कर रहे हैं और इस दौरान जब लॉकडाउन के दौरान बहुत से आपके दूसरे नए स्टूडेंट्स आपको मिले होंगे जिन्होंने आपको जो दूसरी जगह से हैं और जो आपकी ऑफलाइन क्लासरूम में नहीं आ सकते, और साथ ही साथ एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन की एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी आप अपने करंट स्टूडेंट्स को दे सकते हैं। तो दोस्तों, अब उस hybrid classroom का सेटअप कैसा होगा ये चीज़ दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। I am Gagan Laddha, a teacher turned entrepreneur and now the founder of EverDemy, which is helping teachers to establish their own online academy. और मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने के पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ लाइक बटन को हिट करें ताकि इस तरह की और भी वीडियोज़ आपके रिकमेंडेशंस में आएँ और आप उसका भी बेनिफिट ले सकें। इस चैनल में हम यही डिस्कस करते हैं कि किस तरह से आप अपने क्लासेस को ऑनलाइन ला सकते हैं और कैसे आप अपना Online coaching business को ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपकी ऑफलाइन क्लासरूम रिकॉर्ड करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक ट्राइपॉड की और साथ ही उसके एक कैमरे की। ये कैमरा आप जो भी अगर आपके पास करंटली अवेलेबल है, अगर डी एस एल आर है उसको यूज़ कर सकते हैं, अगर आपके पास कैमकॉर्डर है उसको यूज़ कर सकते हैं, मिररलेस कैमरा है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल में अगर आप करना चाहें तो मोबाइल के थ्रू भी आप कर सकते हैं। आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि अगर आप ये प्रोफेशनल कैमरेज के थ्रू करना चाहें तो आप लाइव स्ट्रीम या फिर वीडियो रिकॉर्ड करना चाहें तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये एक कैनन का कैमरा है, एक डी एस एल आर कैनन का कैमरा है। तो इसका जो सबसे ज़रूरी चीज़ है दोस्तों, इसका जो आउटपुट है वो रहता है ऑब्वियसली एच डी एम आई के फॉर्म में। अब ये H D M I output आपके कंप्यूटर में जाना चाहिए क्योंकि कंप्यूटर के थ्रू हम इसको लाइव करने वाले हैं with the help of O B S software. O B S software के थ्रू हम इसको लाइव स्ट्रीम करेंगे या फिर हम वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। तो इसका जो आउटपुट है वो कंप्यूटर में एज एन इनपुट जाना चाहिए। बट एक इसमें ये प्रॉब्लम है कि इसका एच डी एम आई का आउटपुट है और कंप्यूटर जो इनपुट लेता है, वीडियो इनपुट जो कंप्यूटर लेता है वो यू एस बी के थ्रू लेता है, वो एच डी एम आई के थ्रू नहीं लेता है। तो इसके लिए क्या लगेगा दोस्तों, आपको इसके लिए एक कैप्चर डिवाइस लगेगी। एक कैप्चर इस तरह की एक एलगेटो की कैप्चर डिवाइस आती है और भी दूसरी कंपनीज की आती है, अगर आपके पास ऑलरेडी है तो इसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं है तो आप नहीं ले सकते हैं। ये two thousand fifteen hundred to two thousand की रेंज से शुरू होती है और ten to twelve thousand up to fifteen thousand twenty thousand तक की भी आती है। ये जो पर्टिकुलरली ये वाली जो कैप्चर डिवाइस है एक फोर के कैप्चर डिवाइस है और around ten to twelve thousand के आसपास इसकी कॉस्ट है। तो आप जिस भी कैप्चर डिवाइस का यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा। कैप्चर डिवाइस का बेसिकली काम क्या रहता है कि इसका जो H D M I output है, जैसा मैंने आपको बताया, उसको वो यू एस बी में कन्वर्ट करता है ताकि हम लोग उसको कंप्यूटर सिस्टम में directly as an input provide कर सकें। तो ये आपको ये इस तरह का आपको आउटपुट ये दिख रहा है, ये हमारी कैप्चर कैप्चर डिवाइस है। अब इसको मैं करूँगा क्या दोस्तों, इसके लिए एक कनेक्टर आपको और लगेगा। ओके, ये कनेक्टर बहुत ही आ, सिंपल सा कनेक्टर है, कोई भी या तो कंप्यूटर शॉप में या फिर जहाँ से आपने कैमरा लिया है वहाँ पर आपको मिल जाएगा। इस कनेक्टर का काम क्या रहेगा, क्योंकि इसमें कैमरे में जो S D M I port रहते हैं वो बहुत छोटे रहते हैं। ये तो फिर भी मेरा काफ़ी पुराना कैमरा है इसलिए थोड़ा सा बड़ा S D M I port है, अदरवाइज बहुत छोटे S D M I ports आजकल आने लग गए। तो उसको एक छोटे एच डी एम आई को बड़े एच डी एम आई में कन्वर्ट करने का काम ये कनेक्टर आपका करेगा। और ये कनेक्टर आपको जैसा मैं बताया कंप्यूटर शॉप में या जहाँ भी कैमरे की दुकान में आपको मिल जाएगा। तो ये कनेक्टर के थ्रू अब मैं क्या करूँगा दोस्तों, ये कनेक्टर मैं यहाँ पर कनेक्ट कर रहा हूँ अपने कैमरे में, और इसका जो दूसरा एंड है ये एक बड़ा एच डी एम आई है और यहाँ पर मैं इसको यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। अब ये यू एस बी, इस यू एस बी को मैं डायरेक्टली अब अपने कंप्यूटर सिस्टम में कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कंप्यूटर में कैसे कनेक्ट करना है। उसके पहले आप एक चीज़ और चेक कर लेंगे, जो कैप्चर डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं अगर ये इसमें इसके अंदर ब्लू कलर में है तो ये इसका मतलब है ये U S B three point O है। तो U S B three point O को U S B three point O connector U S B में ही कन्वर्ट करे कनेक्ट करेंगे। ओके, कई बार हम उसको U S B two point O में करते हैं तो वो काम नहीं करता है। ये क्योंकि एक four K four K capture device है इसलिए इसमें U S B three point O दिया हुआ है। हो सकता है आपके कैप्चर डिवाइस में U S B two point O में काम चल जाए। ओके, तो ये मैं इसको दोस्तों यहाँ डायरेक्टली कनेक्ट कर रहा हूँ अपने कंप्यूटर में यू एस बी के थ्रू। अब क्या होगा, अब इस कैमरे का जो आउटपुट है वो डायरेक्टली मैं कंप्यूटर में कैप्चर कर सकता हूँ। तो ये मैं कैमरा अब स्टार्ट कर लेता हूँ। ओके, और कैमरे का जो भी आउटपुट मुझे दिखेगा, डिस्प्ले यहाँ नहीं दिख रहा है बट वो कंप्यूटर में दिखेगा। कैमरे का जो आउटपुट है ये मैं ओ बी एस यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ। और ओ बी एस में अब हमको करना क्या है दोस्तों, ये मैं आपको स्क्रीन एक अलग से दिखा देता हूँ। ये ओ बी एस में ओ बी एस का ट्यूटोरियल, मेरा कंप्लीट ट्यूटोरियल बना हुआ है, उसकी मैं लिंक भी आपको दे दूंगा। अगर आपको पूरा देखना है कि सीन कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सोर्सेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ वहाँ पर है। ओके, यहाँ पर मैं बहुत ही शॉर्ट में इस चीज़ को बता रहा हूँ। तो इसमें हमको क्या करना क्या है, एक वीडियो कैप्चर डिवाइस यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यह मैंने एक यहाँ पर वीडियो कैप्चर डिवाइस सेलेक्ट की और इसमें मुझे जो भी मेरा कैप्चर डिवाइस है उसके थ्रू मुझे ये अभी ऑलरेडी ये सेलेक्टेड जो है वो आ, वो वेबकैम की डिवाइस सेलेक्टेड है, उसको मैं चेंज कर रहा हूँ। और ये मैंने आ गया कैम लिंक फोर के में। तो ये जो मेरी करंट कैप्चर डिवाइस है ये, तो ये आप बोर्ड देख पा रहे हैं। इसकी थोड़ी सी सेटिंग मुझे अभी करनी पड़ेगी, अभी मैंने किया नहीं है। ये सेटिंग मैं इसकी कर देता हूँ और इसके बाद मैं इसको कर देता हूँ ओके। ओके, और यहाँ पर मैं इसको स्क्रीन में थोड़ा सा सेट कर देता हूँ इस तरह से, और एक कैमरे को भी मैं थोड़ा सा आगे की ओर सेट कर देता हूँ ये। तो अब इससे होगा क्या कि जो भी कुछ मैं यहाँ पर लिखूँगा, जो भी कुछ मैं यहाँ पर पढ़ाऊँगा, वो सारी चीज़ एज it is आप कंप्यूटर स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि वो चीज़ पूरी की पूरी कैप्चर हो रही है। अब वो जब कैप्चर हो रही है ओ बी एस में, बस इतना ही सा ही काम है हमारा। उसके बाद जो ओ बी एस की जो नॉर्मल प्रोसेस है, आप बस एक स्टार्ट रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको दिखता है यहाँ पर, आप चाहे तो उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर अगर आप लाइव स्ट्रीम करना चाहें तो लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। लाइव स्ट्रीम की पूरी प्रोसेस मैंने बताई है एक वीडियो में, मैं आई बटन में लिंक दे रहा हूँ। आप अगर लाइव स्ट्रीम कैसे करना है वो जानना चाहते हैं तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये इससे बहुत सिंपल चीज़ सिंपल रहेगा। और साथ ही साथ आप एक माइक भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। एक माइक आप कोई जो भी बोया का या फिर आहूजा का माइक अगर आप यूज़ करना चाहें उसको आप कनेक्ट कर दीजिए अपने कैमरे में। तो इससे होगा क्या कि जो भी कुछ आप बोल रहे हैं वो प्रॉपर रिकॉर्ड होते जाएगा। अगर आप लाइव स्ट्रीम करना चाहें लाइव स्ट्रीम करते करते जाइए, उसको लाइव स्ट्रीम होते रहेगा और साथ ही साथ जो आपके ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं वो भी इस चीज़ का बेनिफिट ले पाएंगे और वही same as it is class online भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आपके काम आएगा। आपकी जो भी क्वेरी है hybrid classroom से रिलेटेड आप इस नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर करिएगा ताकि इस तरह के और भी वीडियोस आपको मिल सके। So I wish you all the very very best for all your future endeavours. Thank you so much.